नम्रता से एक बात कहूंगा कि पूरी दुनिया की चर्चा भारत में दीपावली के अवसर पर नहीं होनी चाहिए। किस देश में क्या हो रहा है, हमारा डीएनए जो है वो भारत का मूल डीएनए है और किसी को इस पे डाउट नहीं होना चाहिए।
हाँ, आप तो खुद भी चौहान हैं।
अरे मैं तो ये इसीलिए कह रहा हूं कि मैं तो खुद क्षत्रिय हूं, तो इसी इसीलिए
पर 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 मुसलमानों में क्षत्रिय नहीं होते, मतलब मेरी जानकारी नहीं है, होते तो
मुसलमान होने पे भी गर्व है मुझे, क्षत्रिय होने पे भी गर्व है, इसमें कोई कंफ्यूजन वाली बात नहीं।
नहीं, पर ये कॉम्बिनेशन मैं समझ नहीं पा रहा। ओके ओके जी जी, पंद्रह सेकंड लीजिए।
और नहीं, टेन सेकंड और दे दीजिए बस मुझे। मैं सिर्फ इस बात को कह रहा हूं कि किसी ने भी उस नारे का, किलिंग का समर्थन नहीं किया, लेकिन जो महिलाओं की इज्जत लूटने वाले लोग हैं उनको बचाने के लिए सुधांशु जी बताएं कि केंद्र सरकार ने बिल्किस के बलात्कारियों को क्यों बचाया।
ठीक ठीक है ठीक है, आपने अपने विषय को रखा, अब आप, आपने अपने विषय को रखा। फोर्टी सेकंड सुधांशु।
देखिए, पहले तो मैं शेर और बकरी पे एक और चीज मुझे याद आ गई। देखिए, संसद भवन के ऊपर जो भारत के राजकीय चिन्ह के शेर थे उसको लेके लोग कोर्ट गए थे, तो शेर ज्यादा आक्रामक नजर आ रहे हैं, इनको शेर बकरी जैसे चाहिए थे। मगर अफसोस ये है कि अब आप सुनिए, जब शेर बकरी जैसे थे तो मैं मौलाना साहब कह रहे हैं कि साहब चलते हुए डर लगता था, चलते हुए तब डर नहीं लगता था जब चलती ट्रेन में धमाका होता था, चलती बस में धमाका होता था, रेलवे स्टेशन पे लिखा रहता था छूना नहीं बम फट जाएगा, जिस जमाने में वहां लिखा रहता था बम फट जाएगा देश के हर कोने में।
हाँ, हुआ था, कंट्रोवर्सी हुई थी। इन्हें ये कह रहे बगल में बैठा हुआ आदमी डर लगता है अब।
मगर अब सुनिए, जब से बकरी वाले शेर अब शेर हो गए हैं तो वो धमाके होने बंद हो गए हैं कि नहीं? इसीलिए सब शांति से मिलकर रह रहे हैं, सब शांति से होकर रह रहे हैं।
कश्मीरी पंडितों को भेजा है,
अब दूसरी, हाँ बिल्कुल जो आपने बात बोली तो मैं ये भी कहना चाहता हूं, पहले भी कई बार कह चुका हूं, जिस जमाने में इन, वो दौर था जब भाजपा का दौर नहीं था तो कौन से इलाके में धमाके नहीं होते थे? गुवाहाटी, हैदराबाद, बेंगलोर, चेन्नई, नागपुर, मुंबई, दिल्ली, जयपुर, लखनऊ, वाराणसी, चंडीगढ़, कहां नहीं होता था।
अमीश,
आज सिर्फ दक्षिण कश्मीर के तीन जिलों तक रह गया है और चिंता मत करिए, सफाई धुलाई होते होते वहां तक भी उसकी सफाई हो जाएगी।
मालेगांव की आरोपी आपकी सांसद है,
अच्छा ठीक है ठीक है, एक सेकंड
सुधांशु जी,
मालेगांव की आरोपी आपकी सांसद है।
रशीदी साहब तीस सेकंड, रशीदी साहब तीस सेकंड, फिर उसके बाद जुनैद हैरिस और स्वामी जी।
सुधांशु जी, सुधांशु जी, मुझे ये तो पता है कि मेरे, मेरी बात पे तालियां तो नहीं बजेंगी, लेकिन एक बात का जवाब, लेकिन एक बात का जवाब दे दीजिए।
जी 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 बोलिए, थर्टी सेकंड, फिर मैं ऑडियंस के पास भी आ रहा हूं। सवाल तैयार रखिए अपने। अरे ताली बजा दो भाई इनके लिए, ताली बजा दो इनके लिए, ताली बजा दिया आपके लिए।
नहीं, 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 मैं ताली, नहीं, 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 मैं, मैं ताली चाहता भी नहीं, मैं ताली चाहता भी नहीं।
अब बोलिए, अब बोलिए, अब बोलिए, बोलिए, बोलिए। नाराज, नाराजगी क्यों?
मैं सिर्फ आपसे अदब के साथ ये कहना चाहता हूं, आप कह रहे हैं ब्लास्ट होते थे, ठीक है, अच्छी बात है, मुझे भी पता कि होते थे, और बहुत सारे, मैं तो ये कहता हूं कि जितने फसाद कांग्रेस के टाइम में हुए अब तक इतने फसाद नहीं हुए, लेकिन उससे भी बड़ा जो दर्द है उसको आप ना बोलना चाहते और ना उसका निवारण करना चाहते।
ठीक है, मैं, मैं बताता हूं,
वो बड़ा दर्द क्या है कि एक आदमी को रास्ते पर चलकर mob lyching कर दी जाती है, मार दिया जाता है, उसको कैसे रोकेंगे आप?
एक सेकेंड, लेकिन, लेकिन व्यूअर्स, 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 एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक सेकेंड सर, व्यूअर्स, क्योंकि दर्द की बात हुई, एक बहुत वायरल वीडियो है, एक।
उसको कैसे रोकेंगे आप?